हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Chalo film sune में। आज हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं एक बहुत ही अच्छी train heist movie The Great Train Robbery को। तो let's roll up the intro और Chalo film sune. तो कहानी शुरू होती है कुछ सूटेड बूटेड ग्रुप के आदमियों से, जहां पर वो सभी लोग एक बैंक के अंदर जाते हैं। यहाँ पर वो लोग मास्क लगा लेते हैं और यहाँ के सभी मेंबर्स को पीटना शुरू कर देते हैं। असल में ये सभी लोग रॉबर्स होते हैं और तभी इनके टीम के लीडर की एंट्री होती है, जिसका नाम होता है ब्रूस। यहाँ पर ये लोग पैसे चुराते हैं, अपनी कार में रखते हैं और तेज़ी से वहाँ से निकल जाते हैं। अब नेक्स्ट सीन में ये सभी लोग एक रूम में होते हैं, जहाँ पर इन्हें पता चलता है कि उन बॉक्सेस के अंदर काफ़ी कम पैसे थे और इसी के साथ उन्हें बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट फील होता है, पर वो अब कुछ भी नहीं कर सकते हैं सिवाय किसी अगली चोरी के इंतज़ार करने के। तो नेक्स्ट सीन में एक लॉयर आकर के चार्ली से मिलता है। चार्ली ब्रूस की ही टीम का मेंबर होता है और यहाँ पर वो लॉयर चार्ली से बोलता है कि उसके पास एक बहुत ही अच्छा ऑफर है, जहाँ पर उसका क्लाइंट, जिसका नाम है फील्ड, उसने उसे बताया है कि यहाँ पर रोज़ रात में एक ट्रेन निकलती है जो कि एक रॉयल ट्रेन है और यहाँ पर हर दिन उस ट्रेन में बहुत सारे पैसे अलग-अलग स्टेशन के पोस्ट ऑफिस से रखे जाते हैं और इस ट्रेन में कोई भी सिक्योरिटी नहीं होती है या फिर उनके साथ कोई भी गार्ड नहीं होता है। ट्रेन के कोच में जहाँ पर पैसे रखे हैं वहाँ पर सिर्फ उतने ही लोग होते हैं जो कि वहाँ पर काम कर रहे थे और इसके अलावा वहाँ पर कोई भी एक्स्ट्रा सिक्योरिटी नहीं होती है, तो उसे लूटना काफ़ी आसान होगा। अब ये ऑफर चार्ली ब्रूस को बताता है और ब्रूस रेडी हो जाता है। असल में ब्रूस इनकी टीम का लीडर था और वही सारी प्लानिंग करता था। तो यहाँ पर ब्रूस एक प्लान बनाता है जहाँ पर वो उन्हें बोलता है कि वो लोग ट्रेन को आखिरी स्टेशन से निकलने के बाद में रोकेंगे ताकि उस ट्रेन में सारे पैसे आ चुके हों। और इसके बाद लास्ट स्टेशन से लंदन के बीच में एक ब्रिज पड़ता है, वहाँ पर वो इस ट्रेन को रोक देंगे। पर इसके लिए उन्हें एक ऐसा आदमी चाहिए जो कि सिग्नल की लाइट को चेंज कर सकता हो, क्योंकि ट्रेन यहाँ पर रेड सिग्नल देखने के बाद ही रुकेगी। तो वो लोग एक ऐसे एक्सपर्ट के पास जाते हैं जो कि बूढ़ा हो गया था और उसका नाम था रॉजर। रॉजर यहाँ बोलता है कि उसके साथ तीन लोग और भी आएंगे इस चोरी में, तो वो उसके लिए भी हाँ कर देता है। और इसके बाद रॉजर ब्रूस के साथ उसी ब्रिज के पास में जाता है जहाँ से उन्हें चोरी करनी थी। यहाँ पर वो सिग्नल के पास में जाता है तो वहाँ पर दो सिग्नल होते हैं। एक सिग्नल को उन्हें ग्रीन से येलो करना था और दूसरे सिग्नल को उन्हें ग्रीन से रेड करना था। रॉजर सिग्नल चेंज करने के लिए फेमस होता है और यहाँ पर उसकी एक सीक्रेट ट्रिक होती है। तो वो ट्रिक अब वो ब्रूस को दिखाता है और वो एक बैटरी से कनेक्ट कर देता है येलो वाले सिग्नल को, जिसकी वजह से येलो वाला सिग्नल जलने लगता है। पर अभी भी वो ग्रीन वाला सिग्नल जल रहा था और यहीं पर उसकी ट्रिक होती है। तो वो बस अपने हाथ से ग्लव्स को लेता है और लाइट के सामने रख देता है और सिर्फ इतनी आसान सी चीज़ से ही वो लाइट आना बंद हो जाती है और ग्रीन सिग्नल रुक जाता है।
पर इसे अभी तक किसी ने भी नहीं सोचा था और इसीलिए रॉजर फेमस होता है। और अब नेक्स्ट सीन में हम मिस्टर फील्ड को देखते हैं, जो कि इसी लॉयर के साथ एक घर के पास में जाते हैं, जहाँ पर वो उस घर को खरीदने वाले थे। असल में ये घर उसी ब्रिज से थर्टी माइल्स की डिस्टेंस पे होता है, जहाँ पर वो जंगल में छिपा होता है। तो वहाँ पर पुलिस का पहुँचना काफ़ी मुश्किल होगा और पुलिस को कभी शक भी नहीं होगा कि वो चोर यहाँ पर रह सकते हैं। और उनकी प्लानिंग होती है कि वो चोरी करके सारा सामान यहीं पर लेकर के आएंगे। तो अब मिस्टर फील्ड यहाँ की फर्स्ट पेमेंट करके इस जगह को खरीद लेते हैं। और अब नेक्स्ट सीन में ब्रूस अपने टीम के एक मेंबर के साथ स्टेशन पर जाता है, क्योंकि उन्हें ट्रेन को चलाना भी आना चाहिए। तो यहाँ पर उसका फ्रेंड एक पिक्चर बुक में देख करके ट्रेन को चलाने की कोशिश करता है, पर एंड में वो ब्रेक नहीं लगा पाता है और उन्हें ट्रेन से कूद कर अपनी जान बचानी पड़ती है। लेकिन नेक्स्ट डे न्यूज़ में ऐसी कोई भी न्यूज़ नहीं आती है, क्योंकि सबको ऐसा लग रहा था कि कोई बच्चा भी ऐसी शरारत कर सकता है। और अब इसके बाद उन्हें किसी ड्राइवर की भी ज़रूरत पड़ने वाली थी। तो यहाँ पर ब्रूस अपने फ्रेंड से मिलता है, तो उसका फ्रेंड उसे एक ऐसे बूढ़े आदमी के बारे में बताता है जिसे ट्रेन को ड्राइव करना अच्छे से आता है। तो अब टीम में दो लोग और बढ़ जाते हैं। और अब नेक्स्ट सीन में हम इनकी पूरी टीम को देखते हैं, जहाँ पर पंद्रह सोलह मेंबर होते हैं और ये सभी लोग यहाँ पर आर्मी के ट्रक में बैठ करके उसी घर के सामने जाते हैं जिसे कि मिस्टर फील्ड ने फर्स्ट पेमेंट करके खरीद लिया था। यहाँ पर वो सभी लोग एक डेकोरेटर की टीम बन के आए होते हैं, जो कि यहाँ पर एक हफ्ते रहने वाले थे, इसीलिए वो लोग यहाँ पर रहने के लिए अपने सारा खाने पीने का सामान भी लेकर के आए थे। यहाँ पर ब्रूस ने हर किसी को बोल दिया था कि कोई भी कभी भी अपने ग्लव्स नहीं हटाएगा, क्योंकि वो नहीं चाहता कि यहाँ पर किसी के भी फिंगरप्रिंट मिले। और अब इसके बाद ये लोग इसी घर में रह करके उस दिन का वेट करने लगते हैं जिस दिन इन्हें चोरी करनी होगी, क्योंकि अगर ये लोग वीकेंड पे चोरी करते हैं तो ऐसे ही उन्हें एक दिन का पता चल जाता है और यही उनकी चोरी की रात होती है। यहाँ रात में जब आखिरी स्टेशन से ट्रेन में सारे पैसे रख दिए जाते हैं, तभी ये सभी लोग आर्मी की ड्रेस पहनकर आर्मी के ट्रक में उसी ब्रिज के लिए निकलने लगते हैं। यहाँ पर दो लोग दो अलग-अलग सिग्नल्स के पास जाते हैं और एक सिग्नल को येलो और आगे वाले सिग्नल को रेड कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पर ब्रूस ब्रिज के पास में खड़ा होकर के वेट करता है और उसकी बाकी की सारी टीम आगे चली गई थी। जहाँ पर ट्रेन का ड्राइवर जैसे ही सिग्नल को देख करके अपनी ट्रेन को रोक देता है, वो लोग जल्दी से ट्रेन के पीछे चले जाते हैं और ट्रेन के जस्ट पीछे वही पैसों वाला कोच होता है और उसके बाद सभी पैसेंजर्स होते हैं। तो वो लोग पैसेंजर्स वाले कोचेस को ट्रेन के इंजन से अलग कर देते हैं और इसके बाद वो जा कर के दोनों ड्राइवर को भी पकड़ लेते हैं और ट्रेन को अपने कंट्रोल में ले लेते हैं। अब यहाँ पर ड्राइवर का काम आता है, जहाँ पर वो बूढ़ा ड्राइवर ट्रेन को स्टार्ट करने की कोशिश करता है पर वो नाकामयाब रहता है, क्योंकि असल में ट्रेन में वैक्यूम नहीं आ रहा था और वो आदमी काफ़ी ज़्यादा घबरा गया था।
तो वो लोग उसको साइड में फेंकते हैं और जल्दी से ड्राइवर को पकड़ के ऊपर लेकर के आते हैं और उसकी बहुत पिटाई करते हैं। इसके बाद वो उसे ट्रेन को चलाने के लिए मजबूर करते हैं, पर वो भी कहता है कि इसमें वैक्यूम नहीं है। असल में जब ये लोग ट्रेन को इंजन से अलग कर रहे थे तो गलती से इन्होंने वैक्यूम का पाइप भी हटा दिया था। तो एक मेंबर जाकर के जल्दी से उस पाइप को कनेक्ट करता है और इसके बाद इनकी ट्रेन स्टार्ट हो जाती है। अब यहाँ पर ट्रेन चल करके उसी स्पॉट पर पहुँच जाती है जहाँ पर ब्रूस उन सभी का वेट कर रहा था और यहाँ पर ब्रिज के नीचे सारे ट्रक भी रखे हुए थे। अब ये लोग जल्दी से उस कोच के अंदर जाते हैं जहाँ पर सारे पैसे रखे होते हैं और वो सभी लोगों को पीट पीट के डराते धमकाते हैं और वहाँ से सारे पैसे अपने ट्रक में डालने लगते हैं। उनके पास सिर्फ पंद्रह मिनट होते हैं। तो जैसे ही ये टाइम पूरा होता है ब्रूस कहता है कि अब जितने भी पैसे बच गए हैं उन्हें छोड़ दो और तुरंत यहाँ से निकल चलो। तो इसके बाद वो लोग ट्रक से भाग जाते हैं और ये बोलते हुए जाते हैं कि अगर आधे घंटे तक किसी ने भी पुलिस को कॉल किया तो वो लोग उन्हें मार देंगे। जबकि असल में इस रॉबरी में उन्होंने गन्स का यूज़ नहीं किया था, क्योंकि ब्रूस को सिर्फ पैसे चाहिए थे, किसी की मौत नहीं। अब ये लोग यहाँ से सारे पैसे लेकर के दोबारा से उसी घर में आते हैं और अब सभी लोग खुश होते हैं और सबकी पार्टी स्टार्ट हो जाती है। यहाँ पर वो लोग पैसों को गिनना भी शुरू कर देते हैं और ब्रूस यहाँ पर सो जाता है। अब थोड़ी देर बाद जब वो जगता है तब तक सारे पैसे एक रूम में लग चुके थे और ये पैसे लगभग दो मिलियन डॉलर से भी ज़्यादा होते हैं, जो कि उस वक्त के हिसाब से बहुत ज़्यादा था, क्योंकि ये चोरी 1962 की है। और अब यहाँ पर ब्रूस की घबराहट शुरू हो जाती है, क्योंकि इससे पहले तक उसे ऐसा लग रहा था कि वो लोग थोड़े से पैसे चुराने वाले हैं, पर दो मिलियन डॉलर बहुत ज़्यादा है और उसे समझ में आ जाता है कि उन्होंने इस पूरी सेंचुरी की सबसे बड़ी ट्रेन रॉबरी कर दी है और अब पुलिस इतनी आसानी से इस मामले को जाने नहीं देगी। तो इसके बाद उसकी सारी नज़र रेडियो पर ही रहती है, जहां पर वो सबकी न्यूज़ सुन सकता है। दूसरी तरफ यहाँ पर उस बूढ़े ड्राइवर ने सारा काम खराब कर दिया था। इसके बाद भी वहाँ पर चार्ली उसे उसके सारे पैसे दे देता है और वहाँ से भेज देता है। अब इसके बाद ये सभी लोग एक ग्रुप में बैठ कर के बातें कर रहे थे कि इतने सारे पैसों से ये लोग क्या करेंगे। और ये सीन एग्जैक्टली इटालियन जॉब का कॉपीड है, जहाँ पर वो लोग भी साथ में बैठ कर के बात करते हैं कि इन पैसों से वो लोग क्या करेंगे और यहाँ पर डायलॉग वगैरह बिल्कुल सेम होते हैं। अब अगर ये काम बॉलीवुड ने किया होता तो हम तो इसको कॉपी बोलते हैं, पर क्योंकि ये हॉलीवुड में बनी हुई है तो यहाँ पर हम इसे ईस्टर एग बोलते हैं। अब यहाँ पर ब्रूस को रेडियो पर पता चलता है कि किसी विटनेस ने उन्हें देख लिया था और उसे पता है कि उसने तीन आर्मी के ट्रक को थर्टी माइल्स अवे कहीं पर देखा है। तो अब वो लोग इन आर्मी के ट्रक का यूज़ करके यहाँ से बाहर नहीं निकल सकते हैं, तो वो लोग उन ट्रक को पेंट कर देते हैं ताकि वो एक नॉर्मल ट्रक की तरह लगने लगे।
पर अब यहाँ पर ब्रूस को रेडियो पर पता चलता है कि पुलिस ने थर्टी माइल्स के बीच में जितने भी फार्म हाउसेस और घर आते हैं सबकी तलाशी लेना शुरू कर दिया है। तो अब यहाँ पर वो लोग इस घर तक भी पहुँच जाएंगे और इसलिए ये सभी लोग अगले ही दिन वहाँ से निकलने का प्लान करते हैं। ये वहाँ पर अपने सारे यूनिफॉर्म जला देते हैं, साथ में पूरे घर को बहुत अच्छे से साफ करते हैं ताकि कहीं पर उनका कोई भी फिंगरप्रिंट ना रहे। और इसके बाद वो लोग अलग-अलग कार से अपने-अपने पैसे लेकर के निकल जाते हैं। पर इसके बाद भी पुलिस इनके पीछे पड़ी होती है, तो ये सभी लोग आपस में मिलकर के डिसाइड करते हैं कि एक दूसरे से कोई भी कांटेक्ट नहीं रखेंगे और दूर-दूर ही रहेंगे। अब सीन शिफ्ट होता है चार दिन बाद का। यहाँ पर बटलर नाम के काफ़ी बूढ़े डिटेक्टिव को ये केस दिया गया होता है और उसके पास एक पूरी टीम होती है, क्योंकि ये केस बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था, क्योंकि वो जो ट्रेन थी वो एक रॉयल ट्रेन थी, इसलिए जो सारा पैसा लंदन जा रहा था वो क्वीन का था। और अब यहाँ पर क्वीन के पैसे चुराए हैं तो पीएम से लेकर सीएम तक सभी लोग ऐसा चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी सारे रॉबर्स पकड़े जाएं। तो अब यहाँ से बटलर उसी फार्म हाउस के पास में जाता है जहाँ पर उसे लगता है कि वो लोग रुके होंगे, और ये वही घर होता है जहाँ पर सच में ब्रूस और उसकी टीम रुकी हुई थी। यहाँ पर उन्हें वही जले हुए कपड़े मिलते हैं और अंदर भी काफ़ी कुछ मिल जाता है, क्योंकि वो लोग एकदम हड़बड़ी में भागे थे इसलिए काफ़ी सारी चीज़ें वहीं पर ही छोड़ गए थे। साथ ही में उनमें से कुछ ने तो ग्लव्स को भी नहीं पहना था, तो उन्हें किसी किसी के फिंगरप्रिंट भी मिल जाते हैं। अब यहाँ पर फॉरेंसिक की एक टीम आती है और वो सभी लोग मिलकर बहुत सारे सबूत इकट्ठे कर लेते हैं। और अब इसके बाद बटलर अपनी पूरी टीम को बोलता है कि उन्हें शहर में जो भी सस्पेक्ट लगता हो उसकी पूरी लिस्ट बनाएं। यहाँ पर बाकी सभी लोगों ने काफ़ी ज़्यादा यूजलेस लिस्ट बना के रखी थी, पर यहाँ पर बटलर की लिस्ट ऑलमोस्ट एक्यूरेट होती है और इसमें ब्रूस और उसके दोस्तों का भी नाम होता है। अब यहाँ पर जो उन्हें सबूत मिले थे उसमें उन्हें एक ऐसा लॉकेट भी मिला था जो कि रॉजर का होता है। तो वो लोग यहाँ से रॉजर तक पहुँच जाते हैं और रॉजर को पूछताछ के लिए बुलाते हैं। यहाँ पर वो लोग बातों ही बातों में उस पर इतना ज़्यादा प्रेशर बना देते हैं कि वो एक्सेप्ट कर लेता है कि उसके घर में से जो पैसे मिले हैं वो उसी ट्रेन रॉबरी के हैं। पर वो ये भी बता देता है कि वो तो सिग्नल के पास था, वो ट्रेन के अंदर चोरी करने के लिए नहीं गया था। अब यहाँ पर उन्हें एक और सस्पेक्ट मिल जाता है, जहाँ पर उन्हें जो घर में से फिंगरप्रिंट मिले थे वो चार्ली के फिंगरप्रिंट से मैच होते हैं, क्योंकि चार्ली पहले भी जेल जा चुका था तो उनके पास उसका क्राइम रिकॉर्ड होता है। और अब वो लोग चार्ली को भी पकड़ लेते हैं। अब इसी तरह से वो लोग एक एक करके सभी लोगों को पकड़ना शुरू कर देते हैं, क्योंकि किसी ना किसी ने कोई ना कोई गलती ज़रूर की थी। किसी के जूतों पर वही पेंट पड़ा हुआ था जो कि ट्रक में यूज़ किया गया था, और किसी के फिंगरप्रिंट या फिर बाल, ऐसा ही कुछ उस घर से भी मिल गया था। पर यहाँ पर ब्रूस को अभी तक कोई भी पकड़ नहीं पाया था, जबकि यहाँ पर बटलर को पूरा पूरा पता था कि ब्रूस ही इस टीम का लीडर है, क्योंकि इससे पहले ब्रूस एक और एयरफोर्स हाइस्ट में भी शामिल हो चुका था, तो वो अच्छे से जानता था कि ये काम ब्रूस ही कर सकता है। पर यहाँ पर उन्हें कहीं से भी पता नहीं चल रहा था कि ब्रूस कहाँ पर है। अब ऐसे ही एक दिन तो कांस्टेबल को दिखता है कि एक घर के ऊपर एक सीढ़ी गई हुई है, तो उन्हें ऐसा लगता है कि शायद वहाँ पर अंदर चोर होगा। तो वो लोग जल्दी से सामने के दरवाजे से फ्लैट के अंदर जाने की कोशिश करते हैं, तो वहाँ पर ब्रूस की वाइफ दरवाज़ा ओपन करती है। असल में यहाँ पर ब्रूस अपनी वाइफ के साथ छिप कर रह रहा था, पर अब यहाँ पर कांस्टेबल उसे देखने के बाद भी पहचान नहीं पाते हैं, क्योंकि उन्हें नहीं पता था कि ऐसी किसी ट्रेन रॉबरी का वो सस्पेक्ट है, इसीलिए वो उसे छोड़ देते हैं। और अब जब ये बात बटलर को पता चलती है तो वो भागते हुए वहाँ पर पहुँचता है, पर तब तक ब्रूस वहाँ से निकल चुका था। पर अब यहाँ पर उन्हें फिंगरप्रिंट में कुछ और लोगों के उन्हें कुछ और लोगों के फिंगरप्रिंट भी मिलते हैं जो कि ब्रूस के ही टीम के साथी होते हैं और वो उसी से मिलने उस घर में आए थे। तो अब वो लोग उन लोग को भी पकड़ लेते हैं और इन सभी लोगों की कोर्ट में पेशी होती है। यहाँ पर इन्होंने बिना किसी गन के रॉबरी करी थी, पर इसके बाद भी इन्हें तीस साल की सज़ा दे दी जाती है, जो कि एक ट्रेन रॉबरी के हिसाब से बहुत ज़्यादा थी। पर ऐसा इसलिए हो रहा था क्योंकि वो पैसे क्वीन के थे। और अब सीन शिफ्ट होता है दो साल बाद का, और बटलर अभी तक ब्रूस को पकड़ नहीं पाया था। पर यहाँ पर दो साल बाद ब्रूस का एक दोस्त सरेंडर कर देता है क्योंकि वो परेशान हो चुका था। पिछले दो साल से वो अपनी बेटी और अपनी वाइफ इन दोनों के साथ अलग-अलग जगह पे भटक रहा था और वो कहीं भी खुल कर नहीं जी सकता था क्योंकि वो प्राइम सस्पेक्ट था, इसीलिए उसके पीछे पुलिस लगी हुई थी। पर अब यहाँ पर वो चाहता है कि उसकी बेटी खुशी से रहे और वो इस कंट्री के बाहर जाकर के अपनी पढ़ाई करे, और इसीलिए वो सामने आ चुका था क्योंकि उसके पकड़े जाने के बाद उसकी फैमिली को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब यहाँ एक साल और बीत जाता है और ब्रूस को अभी भी किसी ने भी नहीं पकड़ा था और बटलर के रिटायरमेंट का टाइम आ चुका था। पर यहाँ पर वो रिटायरमेंट लेने से मना कर देता है क्योंकि वो अभी तक ब्रूस के पीछे लगा हुआ था और ब्रूस को पकड़े बिना उसका आखिरी केस क्लोज नहीं होता और जिसके बिना वो रिटायरमेंट नहीं ले सकता। पर नेक्स्ट सीन में यहाँ पर उसे एक कॉल आता है जहाँ पर उसे ब्रूस के बारे में पता चलता है। और अब ये कॉल किसने किया और किसने उसे ब्रूस के बारे में बताया, ये बात यहाँ पर बताई नहीं गई है क्योंकि ये पूरी कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। असल में सच में ऐसी एक ग्रेट ट्रेन रॉबरी हुई थी। तो अब यहाँ पर उस इन्फॉर्मर के बारे में नहीं बताया जाता है। और अब नेक्स्ट सीन में बटलर ब्रूस के घर के सामने होता है। यहाँ पर उसके पास पूरी पुलिस फोर्स होती है और वो ब्रूस को अरेस्ट करके लेकर के निकल जाता है। अब यहाँ पर वो दोनों रेस्टोरेंट में बात कर रहे थे, जहाँ पर बटलर उसे बोलता है कि ब्रूस कभी भी एक मास्टरमाइंड प्लानर नहीं था, उसने सिर्फ चोरी तक का प्लान किया, चोरी के बाद क्या होगा ये बात उसने कभी भी नहीं सोची, वो बस खुद को लकी मानता रहा।
और इसी के साथ ब्रूस को पुलिस उस रेस्टोरेंट से लेकर के निकल जाती है और अब फाइनली बटलर ने अपना आखिरी केस सॉल्व कर लिया है और अब वो खुशी-खुशी रिटायरमेंट ले सकता है। और इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ये फिल्म यहीं पर ख़त्म हो जाती है। हैप्पी एंडिंग इसलिए क्योंकि चोरी करोगे तो पकड़े तो जाओगे ही। यहाँ पर ये हैप्पी एंडिंग बटलर के लिए है क्योंकि अगर बिना परफेक्ट प्लानिंग के चोरी करोगे तो पकड़े तो जाओगे ही। तो अगर आपको मेरा एक्सप्लेन पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.